नमस्कार, जनता के लिए जनता की आवाज़ JantaSamachar में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबर। केंट बोर्ड की बड़ी कार्रवाई, सदर चौपाटी की 19 दुकानें सील, बरसों से जमा नहीं किया था रेंट, नोटिस देने के बाद भी नहीं माने तो बोर्ड ने की सख्त कार्रवाई। जबलपुर के केंटोन्मेंट बोर्ड ने आज सदर चौपाटी की 19 दुकानों को सील कर दिया है। यह कार्रवाई व्यापारियों द्वारा लंबे समय से रेंट नहीं जमा किए जाने के चलते की गई। आज सुबह चौपाटी खुलने से पहले ही पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे केंट बोर्ड के राजस्व विभाग के अमले ने ताबड़तोड़ कार्रवाई को अंजाम देना शुरू कर दिया। केंट बोर्ड ने सख्त रवैये से व्यापारियों में हड़कंप मचा हुआ है। उल्लेखनीय है कि इसके पूर्व सदर सब्जी मंडी की सैंतीस गुमटियों को भी केंट बोर्ड बकाया राशि की वसूली के लिए सील कर चुका है। राजस्व अधीक्षक चरणप्रीत खन्ना ने बताया कि सदर चौपाटी के व्यापारियों को नोटिस दिया गया था कि वे अपने बकाया राशि को तत्काल जमा करें। चौपाटी के 46 किराएदारों में से 13 ने राशि कार्यालय पहुंच जमा भी कर दी थी, लेकिन बाकी व्यापारी आनाकानी कर रहे थे। लिहाजा नोटिस में दी गई समय सीमा बीतते ही कार्रवाई को अंजाम दे दिया गया। सीलिंग की कार्रवाई के दौरान राजस्व निरीक्षक आशीष वर्मा, निर्मल अवस्थी, तनवीर शाह, नितिन कटारे आदि उपस्थित थे। आप देख रहे थे अब तक की खास खबर और खास खबरों को देखने के लिए हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की बटन को दबाना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जनता के लिए जनता की आवाज़, JantaSamachar. अन्य खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।